जिनके बगैर मुंबई और महाराष्ट्र में अगर हम बात कर रहे हो तो उनके बगैर ये चर्चा खत्म नहीं हो सकेगी और वो है राज ठाकरे। लेकिन उनकी ग्रह दशा के बारे में खास तौर पे मुझे आपसे जानना है, क्योंकि माहौल तो कुछ ऐसा लग रहा है, एक तो उनकी तबीयत अच्छी नहीं चल रही है, वो उनके बेटे अमित ठाकरे दोनों हॉस्पिटल से बाहर आए हैं इसी हफ्ते में, और ऊपर से जो कि चर्चा हो रही है कि ऐसा लग रहा है कि मनसे और राज ठाकरे खत्म हो जाएंगे, यहाँ तक लोग बोल रहे हैं। क्या वाकई ऐसा है? ग्रह दशा क्या कह रही है?
नहीं, देखिए राज ठाकरे की कुंडली का अध्ययन जब हम करते हैं तो चौदह छः दो नाइनटीन सिक्सटी एट मकर राशि, 26 जनवरी 2017 से राज ठाकरे की कुंडली में साढ़े सती का आरंभ हो चुका है। और जब हम उनकी कुंडली में दशा महादशा की बात करते हैं, क्योंकि समय कम है, तो उनकी कुंडली में एक समय पर जब गुरु की महादशा थी तो I was the only pandit जिसने बोला था कि इनको कम से कम तेरह या पंद्रह एमएलए मिलेंगे और वो मिले।
हम्म।
उसके बाद शनि की महादशा उनकी शुरू हुई। शनि की महादशा उनकी शुरू हुई अठारह आठ दो हजार ग्यारह से। तो अठारह आठ दो हजार ग्यारह से आप कैलकुलेशन कर लीजिए, 2012 से लेकर अब तक कंटिन्यूसली राज ठाकरे और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना उनकी पार्टी का कहीं ना कहीं से डिसेंडिंग चलता आ रहा है। मतलब कहने का कि कोई ना कोई नुकसान राज साहब को या महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना को होते आ रहा है। मगर ये बात तय है कि राज ठाकरे की पार्टी या राज ठाकरे ख़त्म होने वालों में नहीं है। उनकी कुंडली में बहुत, आज भी बहुत दम है। और मैं आपके शो के माध्यम से भी ये बोलता आया हूं कि अठारह आठ दो हज़ार उन्नीस के बाद एक ऐसा समय वापस आएगा जब राज ठाकरे के बिना सत्ता का, सत्ता की कल्पना करना असंभव हो जाएगा, वातावरण इतना बदल जाएगा।
हम्म
अब आपने, क्योंकि अब बीएमसी में हो सकता है बहुत बड़ी हाजिरी अपनी ना डाल सकें वो कि, मगर कहीं ना कहीं जो बीज राज ठाकरे ने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के रूप में अंकुरित किया है, मैं उसको वटवृक्ष बनते भी देख रहा हूं।
हम्म
एक पार्टी को कुछ सालों में तेरह एमएलए मिलना और महाराष्ट्र के कोने कोपरे में उनका झंडा लहराना कोई आम बात नहीं है। और उन्होंने मी महाराष्ट्र, मी मराठी यानी मी महाराष्ट्र ये जो नारा दिया है वो डेफिनेटली एक दिन बड़ा पेड़ बनेगा। मगर इस वक्त वातावरण बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि मकर राशि के ऊपर शनि चल रहा है और उन उनकी कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो पांचवें घर में उनके शनि और राहु इकट्ठे बैठे होते हैं हुए हैं। पांचवा घर उनका जो है वो उनका संतान का घर है, एक संतान का घर है, इसलिए आ, कहीं ना कहीं उनकी जैसे आपने बोला कि बच्चा ठीक नहीं है, मगर वो 14 अप्रैल 2017 के बाद नॉर्मल है, उसके उसमें कुछ नहीं है।
हम्म।
14 अप्रैल 2017 तक उनको विशेष अपने बच्चे का और अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए। मगर ये बात में <clears throat> बिल्कुल एक बात ध्यान से सुन लीजिए कि यह जन्म तारीख के बाद में और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की स्थापना दिवस और उन्होंने रैली दिवस और जब भी उन्होंने पार्टी का गठन किया, वो तीनों मेरे पास हैं। उसको समझकर एक बात समझ लीजिए कि जो तेरह सीटें उनको 2009 में आई थी, वो दिन दूर नहीं जब 2019 या 2024 में वो तेरह के 40 होते हुए दिखाई देंगे। क्यों?
क्या बात है,
हाँ, क्योंकि कभी समय अच्छा है कभी बुरा है। अटल बिहारी वाजपेयी वाजपेयी को भी आठ दिन का राजभंग योग हुआ था। श्रीमती इंदिरा गांधी, अगर आपको याद है तो 1977 में इमरजेंसी में जेल गई थी और और महाराजा हरीश चंद्र जो है वो एक ज़माना था जब एक राजा भिखारी बन चुका था। इसलिए ग्रह दशा और नियति को कोई नहीं टाल सकता। आज राज की कुंडली में ग्रह दशा नॉर्मल है, उससे कम है, मगर वो वो दिन भी आएगा जब यही राज राजा बनकर इस प्रांत में राज करेगा। मुझे इनकी कुंडली से पूरी तरह से विश्वास है, क्योंकि इनकी आयु भी अच्छी है और ये महाराष्ट्र के लिए एक बड़ा झंडा, बड़ा बड़ी बड़ी सफल सरकार एक दिन महाराष्ट्र में देंगे।
क्या बात है,
बट टाइम इज़ देयर, क्योंकि 2011 से शनि की महादशा लगी हुई है, अभी मकर राशि के ऊपर साढ़े सती चल रही है, इसलिए नील साबरी शनि की एक महापूजा उन्होंने अपने घर में और शनि महात्म्य रखना चाहिए।
बिल्कुल। पंडित।